जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और जो आज का टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है कि इंटरव्यू के लिए खुद को कैसे तैयार करना है। दोनों चीज़ें हैं, UPSC UPPCS दोनों के चल रहे हैं। UPPCS के इंटरव्यू 20 तारीख से केवल 6 दिन बचे हैं, स्टार्ट हो रहे हैं। पहले दिन जिन सभी का है, बहुत बहुत शुभकामनाएं। UPSC के फर्स्ट राउंड आधे हो चुके हैं और 9 मार्च या 10 मार्च को पहला राउंड समाप्त हो रहा है। उसका सेकंड राउंड स्टार्ट होगा और अभी भी 500 लोगों के बचे हुए हैं जिनके लिस्ट नहीं आई है, इंटरव्यू अभी होंगे उनके भी। तो UPSC का इंटरव्यू तो काफ़ी लंबे चलने वाले हैं, मई तक। यूपीपीसीएस वाले हो सकता है तब तक रिजल्ट भी दे दे, है ना, मे बी मार्च एंड में रिजल्ट भी आ जाए यूपीपीसीएस। आज का जो हमारा डिस्कशन है वो इस बात पे कि कैसे खुद को तैयार करना है इंटरव्यू के लिए, क्या चीज़ होगी खुद की तैयारी के दौरान। फिर दूसरी बात है कि UPSC और यूपीपीसीएस के इंटरव्यू में अंतर क्या है, क्योंकि मैं दोनों के इंटरव्यू फेस कर चुका हूँ। यूपी UPSC के 2-3 बार दे लिए मैंने इंटरव्यू, यूपीपीसीएस के दे लिए अच्छे खासे बार, यूपीपीसीएस में सेलेक्ट भी हुआ। UPSC में नंबर एक बार ठीक मिले 160 मिले, एक बार ख़राब भी मिले एक सौ उनचास मिले। तो आइडिया अच्छा खासा है कि मैंने क्या कमी की थी तो नंबर मुझे ख़राब मिले, क्या किया कि एवरेज मिले, और क्या मेरे अंदर सुधार होने चाहिए यार नंबर वो एवरेज प्लस हो, है ना। तो वो मैं अपने एक्सपीरियंस से आज आप लोग से शेयर करना चाहता हूँ कि देखो यार ये चीज़ आपको तैयारी के दौरान करनी है, इंटरव्यू की तैयारी के दौरान, ठीक है। दोनों चीज़ों पे हम बात करेंगे, UPSC UPPCS दोनों की बातें करेंगे, साथ में लेके चलेंगे। पहले एक बार डिफरेंस देखते हैं थोड़ा सा कि दोनों में डिफरेंस क्या है। तो आप देखोगे UPSC में दोस्तों आपसे डैफ भरवाया जाता है, डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म भरवाया जाता है, जिसकी डिटेल आपके बोर्ड के पास होती है। उस डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म का एक बहुत महत्वपूर्ण पन्ना ये होता है, जैसे जो मेरा था, जो मैंने जब लास्ट बार इंटरव्यू दिया था तब मैंने ये भरा था। इस पन्ने पे आपकी पूरी जानकारी होती है, ठीक है। इस पन्ने पे आपकी पूरी जानकारी होती है कि आप कहाँ के रहने वाले हो, वो आपने क्या प्राइज मेडल्स स्कॉलरशिप पाए हैं, ठीक है, वो पता होता है, ठीक है। जैसे देखो मैंने जो जो पाई थी वो सारी चीजें मैंने यहाँ पे लिख रखी है। आप कोई स्पोर्ट्स खेलते हो क्या, है ना, आपने कुछ किया है, एक्स्ट्रा करिकुलर किया है, आपने कोई लीडरशिप की पोजीशन हेल्ड की है क्या, और आपने क्या कोई अदर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी यानी आपकी कोई हॉबीज है, इंटरेस्ट है कोई चीज, तो वो आप बताते हो UPSC वाले में। इससे क्या होता है, इससे क्वेश्चंस बनते हैं। जैसे मेरे दो बार का जो एक्सपीरियंस रहा है उसमें 10-10 मिनट दोनों बार पे इस बात पे बहुत ज्यादा डिस्कशन चला था कि ये एकेडमिक रीइंफोर्समेंट प्रोग्राम क्या है भाई, और तुमने वहां पे क्या किया था, तुमने वहां पे क्या किया था, कैसे हेल्प की थी कि जो बच्चे फेल हो रहे हैं वापस पास हो सके, मेंटरशिप क्या होती है, काउंसलिंग और मेंटरशिप में क्या अंतर होता है।
तुम्हारे साथ वाला सेलेक्ट हो गया, तुम नहीं सेलेक्ट हुए तो तुम्हारे ऊपर साइकोलॉजिकल इंपैक्ट क्या पड़ेगा, इन बात पर दोनों बार में दस दस मिनट चर्चा हुई थी। तो डैफ बहुत महत्वपूर्ण होता है UPSC के लिए आपका, और इससे प्रश्न पूछे जाते हैं, डैफ बेस्ड होता है। जैसे मेरा एक्सपीरियंस कई लोग का अलग होता है, नो डाउट, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मेरा ही सब चीज है जो मैं बता रहा हूं वही हर चीज सत्य है, नहीं, ब्रह्म नहीं हूं मैं। लेकिन नॉर्मली UPSC के इंटरव्यू डैफ बेस्ड होते हैं, जो आपका डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म होता है उसी पे आपसे क्वेश्चन स्टार्ट किए जाते हैं, उसी पे पूछे जाते हैं, वही मेन चर्चा चलती है। ठीक है, जैसे जब मैं लास्ट बार इंटरव्यू देने गया था तो मेरे से बोला गया कि यार आपने तो इतनी किए हैं, कॉलेज में आपका स्कोर इतना रहा है, है ना, और क्या कहते हैं केवीपीआई स्कॉलर भी हो, रिसर्च के लिए यार इंडिया में ऐसे ही कम लोग हैं, तो वाई आईएएस, ये क्वेश्चन मेरे से बना था। और डैफ बेस्ड था। डैफ में उन्होंने देखा कि यार कॉलेज में भी नंबर खूब हैं, यहाँ भी ये है वो है, आईआईटी से पढ़ा भी बच्चा है, फिर काहे आईएएस बनना चाहता है। जबकि यूपी pcs में आपके पास कोई डैफ नहीं होता है। इवन, इवन उनको आपका नाम भी नहीं पता था, एक नंबर आपको, आपको दिया जाता है, कोड नंबर, वो आप लेके जाते हो, वहां से इंटरव्यू वो जिस डायरेक्शन से चाहे उस डायरेक्शन रैंडम शुरू कर सकते हैं इंटरव्यू। ठीक है, यूपी pcs में बहुत ज्यादा चांस है कि आपसे इंटरव्यू रैंडम स्टार्ट करें, समझिएगा ये बात बहुत ज्यादा चांस है। जैसे मैंने कई लोग का सुना है, कई लोग का मैंने सुना है कि पूछ दिया रैंडम की वो बताओ, संविधान की प्रस्तावना सुनाओ, है ना, मूल कर्तव्यों के बारे में बताओ, रैंडम भी शुरू किया जा सकता है। UPSC में भी हो सकता है रैंडम, नो डाउट, मतलब ये चांस तो है ही। सामान्यतः मैंने फिर कहा, मैं जितनी चीजें बता रहा हूं इन जनरल बात बता रहा हूं कि इन जनरल ऐसा होता है यूपीपीसीएस में, UPSC में, यूपीपीसीएस में डैफ नहीं होता है। उनको आपका बेसिकली ऑप्शनल और यूनिवर्सिटी, आजकल दो चीजें पता चल रही हैं जो मुझे लास्ट बार पता थी, मुझे एग्जैक्ट नहीं पता कि उनको ये बात पता थी कि नहीं पता थी यूपीपीसीएस में। UPSC में तो पूरा डीएफ लेके बैठे रहते हैं, पूरा पढ़ते हैं पलट पलट के, है ना। यूपीपीसीएस में तो जहां तक लोग कह रहे थे, मुझे, मैंने खुद नहीं जाना इस बात को, मुझे नहीं पता, लेकिन लोग कह रहे थे कि उनको दो चीजें पता थी। हालांकि मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं, मैं जब गया था तो वो कह रहे थे कि तुमने भूगोल से बीएससी की है, लेकिन मैं तो आईआईटी रुड़की से पढ़ा था, तो बताओ भूगोल क्या होता है। मैं भी ऑप्शनल उनको पता था, इस वजह से उन्होंने कहा कि भूगोल से बीएससी को सोचा होगा कि भूगोल से बीएससी एससी की होगी बच्चे ने, तो चलो भूगोल के बारे में बताओ। ठीक है, यहां पर मैटर करता है ओपन एंडेड डिस्कशन बहुत ज्यादा हो सकते हैं, और ये ओपन एंडेड डिस्कशन फैक्चुअल बन सकते हैं यूपीपीसीएस में। फैक्चुअल आपसे पूछ सकता है कि उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता दर कितनी है, आपके जिले की कितनी है, क्यों ऐसा है, है ना, महिला हिंसा से जुड़े कुछ फैक्ट बता दो, है ना, अपराध से जुड़े कुछ फैक्ट बता दो। यहां पर फैक्चुअल डिस्कशन जा सकता है क्योंकि ओपन एंडेड डिस्कशन है। यहां पर बहुत ज्यादा चांस है, मैं फिर कह रहा हूं बहुत ज्यादा चांस है कि केस स्टडीज बेस्ड डिस्कशन होगा। जैसे अपने जिले के डीएम बना दी जाए तो कौन सी पांच प्रॉब्लम तुम सॉल्व करोगे।
आपसे ये पूछा जा सकता है कि बताओ, जैसे एक बहुत फेमस क्वेश्चन आजकल UPSC में पूछा जा रहा है कि बताओ डिसीजन मेकिंग, एक कमरा है, उस कमरे में तीन लोग हैं, ठीक है, एक मैं एग्जांपल देके बता रहा हूं, एक इवेंट चल रहा है, उस इवेंट में तीन बच्चे हैं, एक बच्चे ने फ्लूट बनाया, उसने फ्लूट बनाया, क्राफ्ट का कंपटीशन था, उसने फ्लूट बना दिया। एक दूसरा बच्चा है, उसको बजाने आता है फ्लूट, बहुत अच्छा फ्लूट बजाने आता है। और एक तीसरा बच्चा जो बचपन से गरीब रहा है, उसके पास आज तक कभी खिलौना ही नहीं उसके पास था, बेचारा गरीबी का शिकार है। अब फ्लूट एक है, तीनों डिमांड कर रहे हैं कि मुझे चाहिए, जो बनाने वाला वो कह रहा है मुझे चाहिए, जो गरीब है वो कह रहा है मेरे पास आज तक कभी खिलौना नहीं था, इस पे मेरा हक है। और जिसको बजाने आता है वो कह रहा है यार मुझे बजाने आता है फ्लूट, तो मुझे मिलना चाहिए। किसको अलोकेट करोगे फ्लूट, ये केस स्टडीज पूछी जा सकती है। जैसे मेरे से एक बार पूछा गया था कि ट्रेन एक्सीडेंट हो गया तो तुम क्या करोगे। अब सोचो डीएमओ तुम क्या करोगे, ये बचपन से हम सुनते हैं केस स्टडीज, बहुत ज्यादा चांस है कि केस स्टडीज बेस्ड डिस्कशन होगा। यूपी pcs में भी no doubt discussion case study base होंगे, ऐसा नहीं है कि वहां पे केस स्टडी एकदम नहीं पूछेगा, केवल फैक्चुअल पूछेगा, नहीं, डिपेंड करेगा आप आंसर कैसा दे रहे हो। समझना, एक एग्जांपल से मैं समझाता हूं। जैसे UPSC में आपके बारे में सारी जानकारी डेफ में होगी, ठीक है, आपकी हॉबीज क्या है, आपने क्या एक्स्ट्रा करिकुलर किया है, आपने कहां से पढ़ाई की है, ये सारी जानकारी आपके डेफ में उनके पास होगी। यूपीपीसीएस में कुछ नहीं होगी। अब एक बात समझो, UPSC में और यूपीपीसीएस में दोनों में अगर एक क्वेश्चन पूछा गया इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अपने बारे में बताओ, चलो हमें बताओ, हम यहीं से डिस्कशन शुरू करेंगे। UPSC में आपने मान लो बताया कि सर मेरा नाम गौरव है और मैं आईआईटी रुड़की से बीटेक किया हूं, मेरे पिताजी ये करते हैं, आपने इतने पे ही रोक दिया, और मैं गोरखपुर का रहने वाला हूं, आपने इतने पे ही रोक दिया UPSC में, कोई दिक्कत नहीं है, लोड ही नहीं है। उनके पास फिर भी ऑप्शन है कि वो आपकी हॉबीज देखेंगे, अच्छा इसकी हॉबीज चेस खेलना है, रुको रुको चलो बेटा बताओ हाल में चेस में कौन सा इवेंट हुआ। वहां पे उनके पास ऑप्शन है कि डेफ में देख के उन्होंने चेस पता लगा लिया, डेफ में लिखा हुआ है चेस। यूपी pcs में डेफ होता नहीं है। अगर आपने इंट्रोडक्शन में ही अपनी हॉबी नहीं बताई, आपने बता दिया इंट्रोडक्शन में कि सर मुझे चेस खेलना, फुटबॉल देखना बहुत पसंद है सर, तब तो ठीक है, नहीं तो उनको कोई मतलब नहीं है। गोरखपुर उन्होंने सुना, उन्होंने सुना कि यूपी के रहने वाले हो, तो अब यहां से वो क्वेश्चन शुरू कर देंगे। पूरी तरह से जो गेंद है वो आपके पाले में है, पूरी तरह से आपके पाले में कि आप इंटरव्यू स्टार्ट किस डायरेक्शन में ले जाना चाहते हो। अगर उन्होंने कहा इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अगर आपने इंट्रोड्यूस योरसेल्फ में हॉबीज बता दी, आपने बता दिया सर मेरे व्यक्तित्व की मजबूती के ये दो पक्ष हैं, और सर जैसे जंक फूड खाना सर मेरी कमजोरी भी है, आपने ये बता दिया। तो हो सकता है वो आपसे व्यक्तित्व से जुड़े प्रश्न पूछें, ठीक है, लेकिन UPSC में उनके पास डैफ है, वो पूरा डैफ लेके बैठे। यहां पर बहुत सारे डिस्कशन Current affairs आपके ऑप्शनल से बहुत सारे डिस्कशंस होने वाले हैं, क्योंकि उनको ऑप्शनल पता होता है, तो बहुत सारे डिस्कशंस आपके ऑप्शनल से होने वाले हैं। जैसे अगर आपका हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल है, ठीक ठाक प्रश्न आपसे ऑप्शनल से पूछे जाएंगे। लेकिन UPSC में हो सकता है वो एक भी प्रश्न न पूछे। जैसे मेरा दो बार इंटरव्यू हुआ, दोनों बार मेरे से एक भी प्रश्न ऑप्शन से रिलेटेड नहीं पूछे उनके पास, क्योंकि डैफ है, पूरा का पूरा डैफ है। यहां पे पूरा गेम आप स्टार्ट कर रहे हो, आप ही खत्म करोगे, आप ही ले जाओगे मामले को। ये मेजर आपको बात समझ आई, क्योंकि यहां पे फैक्ट पूछ सकते हैं, यहाँ पे फैक्ट पूछने के बहुत ज्यादा चांस है, पूछ सकते हैं। अब करना यह है, करेंगे क्या, तैयारी कैसे करेंगे? तो देखो तैयारी ऐसे ही करेंगे जैसे UPSC की करते थे। बस एक चीज करेंगे, जैसे डैफ में बहुत सारी डिटेल्स दी हैं, प्राइज मेडल स्कॉलरशिप। UPSC के डैफ में हम लोग जैसे अभी जैसे हम लोग मॉक इंटरव्यूज कुछ कराएंगे, हम लोग कोशिश कर रहे हैं जो प्रायोरिटी में जो बच्चे आएंगे स्टार्टिंग के, लास्ट ईयर जितने मॉक इंटरव्यू कराए थे सबका सिलेक्शन हुआ था। अच्छी बात ये थी, मॉक इंटरव्यू के बेसिस पे नहीं हुआ था सिलेक्शन, सिंपल सी बात है, उन्होंने मेंस में बहुत अच्छा किया था, मैं क्रेडिट किसी का नहीं चुरा रहा हूँ, चिंता मत कीजिए। लेकिन हाँ, ये आप कह सकते हो शुभ शकुन था, जितने लोगों ने कराया था हो गया था सबका सिलेक्शन, ये अच्छी बात थी, एक बढ़िया इवेंट था। मैं ये कहूंगा इन चीजों को आपको भी भरना चाहिए। अगर आप केवल यूपी pcs दे रहे हो तो, UPSC दे रहे हो तो लोड ही मत लो, UPSC के इंटरव्यू की तैयारी करो शांति से। कुछ जो यूपी pcs में पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, पिछले साल के ट्रांसक्रिप्ट से देख लो, सीधी बात है, पिछले साल के ट्रांसक्रिप्ट से देख लो, यूपी pcs देके चले आओ। केवल UPSC दे रहे हो, अपने डैफ पे खूब फोकस करो। देखो पढ़ने के लिए अथाह सागर है आपके पास, अथाह सागर है। जो मेन चीज मैटर करती है वो होती है आपकी आउटर हम्बलनेस। आप बाहर कितने हम्बल हो। हम्बल होने का मतलब ये नहीं कि कुछ गलत भी सामने वाला होता है उसको एक्सेप्ट कर लेना, नहीं, बाहर से देखने पे आप कितने हम्बल हो और अंदर से कितने आप कॉन्फिडेंट हो, ये चीजें बहुत ज्यादा मैटर करती हैं UPSC के इंटरव्यू में। जिनका इंटरव्यू है, जैसे जिसका दो दिन बाद, तीन दिन बाद, चार दिन बाद इंटरव्यू है UPSC का, आपकी डैफ की तैयारी अच्छे से होनी चाहिए। करंट वरेंट नहीं तैयार है, कुछ रह गया है, कुछ पढ़ना बच गया है, कोई लोड मत लीजिए, कुछ नहीं बिगड़ने वाला है। जिन लोगों का यूपी pcs का इंटरव्यू है, ठीक है, मॉक इंटरव्यूज दीजिए। बीस तारीख से आपका इंटरव्यू शुरू है यूपी pcs का। कैसे तैयारी करनी है मैं बता रहा हूं। डैफ पे फोकस होना चाहिए। डैफ आपको UPSC वाला भर लीजिए, है ना।
इसमें ये सेक्शन भरिए, extra curricular activity and interest, ये सेक्शन छोड़ दीजिए। स्पोर्ट्स एनसीसी छोड़ सकते हैं, एक दो पॉइंट याद रहेगा, कहीं मौका मिल गया बोलने का तो बोल सकते हैं, बस यही है यहां पर, और कुछ महत्वपूर्ण बात नहीं है। प्राइज मेडल स्कॉलरशिप कुछ ऐसी स्कॉलरशिप आपको मिली जो बहुत महत्वपूर्ण है, जैसे मुझे जो मिली थी केवीपीवाई, वो पूरे भारत में एसबी स्ट्रीम से 30-35 बच्चे ही सेलेक्ट होते हैं। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस में डायरेक्ट एडमिशन होता है केवीपीवाई के थ्रू। इवन कुछ फॉरेन यूनिवर्सिटीज हैं जैसे नान्यांग टेक्निकल यूनिवर्सिटीज, ये भी क्या करती है, केवीपीवाई को प्रायोरिटी देती है। ऐसा कोई मचाऊ सा स्कॉलरशिप मिला हो, रोड्स स्कॉलरशिप मिला हो, कुछ ऐसी स्कॉलरशिप मिली हो, है ना, तो वो सब क्या, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार किसी को मिला हो तो भैया वो महत्वपूर्ण है, वो आप याद रखिए, उसके बारे में पता करिए और वो बोलिए। जब आप इंट्रोडक्शन ही दे रहे हैं तो उस बात को बोलिए ताकि वो डिस्कशन वहां पे जाए, फंसाइए सामने वाले उसको। तो मैं तो कहूंगा UPSC का डैफ भरिए, इससे रिलेटेड तैयारी कीजिए, कुछ मॉक इंटरव्यूज भी दीजिए। मॉक इंटरव्यूज देने से आपको डायमेंशन ऑफ द क्वेश्चंस पता चलेंगे। तो आपको करना क्या है, मॉक इंटरव्यूज देने हैं, पहली बात, ठीक है, तैयारी के लिए मॉक इंटरव्यूज देने हैं। दूसरा आपको क्या करना है, डैफ भरना है, पूरा डैफ भरिए और डैफ बेसिस पे प्रिपरेशन कीजिए। तीसरी बात, यूपी स्पेशल ढंग से तैयार कीजिए, ठीक है, यूपी स्पेशल, अभी सोर्स सोर्स बताऊंगा सब, उसकी चिंता मत कीजिए, यूपी स्पेशल ढंग से तैयार कीजिए। और चौथी बात, लास्ट ईयर के ट्रांसक्रिप्ट जरूर देखिए, जो लास्ट साल क्वेश्चन पूछेगा उससे आपको अंदाजा लगेगा कि कितने डायमेंशन से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, क्या क्या करना है। हम लोग क्या करेंगे एज ए UPSC हिंदी, हम लोग आपको पहले तो कुछ उत्तर देने का तरीका बताएंगे। यार ये उत्तर ऐसे दीजिए, जैसे फॉर एग्जांपल से कोई वुमेन कैंडिडेट है, वुमेन कैंडिडेट है, आपका चार पांच साल पढ़ाई में गैप हो गया, ठीक है, चार पांच साल पढ़ाई में गैप हो गया, या आप पहली बार इंटरव्यू देने का मौका मिला, कई वर्षों के बाद पहली बार इंटरव्यू देने का मिला। अब इंटरव्यू में अच्छे नंबर कैसे हैं, एग्जामिनर को इमोशनल किया जा सकता है। वो एज अ वुमेन कैंडिडेट आप एग्जामिनर को इमोशनल कर सकती हैं कि सर घर वाले मेरे एकदम शादी के पीछे पड़े हुए हैं। जैसे मान लो पूछा कि आपको क्यों सेलेक्ट किया जाए, चाहे काय एसडीएम बनाया जाए भाई आपको, तो आपके पास बहुत सारे आंसर हैं, आपने बहुत सारे आंसर तैयारी की होगी, आप बहुत सारे आंसर वहां पे बताओगे, बहुत सारे पॉइंट्स बताओगे, नो डाउट आपने बहुत सारे पॉइंट्स बताओगे। उसमें एक पॉइंट ये भी ऐड कर दोगे, अगर एक पॉइंट ऐड करोगे, मैं ये नहीं कह रहा केवल यही पॉइंट, ध्यान रखना, एक पॉइंट ऐड करोगे सर घर वाले एकदम पीछे पड़े हैं और मेरी इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस के साथ साथ मतलब सोशियो इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस भी इस बात पर बहुत ज्यादा निर्भर करती है कि मैं इस बार सेलेक्ट हो रही हूं कि नहीं, है ना। ये इमोशनल ब्लैकमेलिंग हो जाती है कि सामने वाले को आपने थोड़ा इमोशनल कर दिया कि भैया सही बात है, अगर मैं इस बार सेलेक्ट नहीं हुई तो इस बार घर वाले शादी करा देंगे, शादी के बाद पता नहीं पढ़ने का मौका मिलेगा कि नहीं मिलेगा। दहेज प्रथा पे मामला ले जा सकते हैं, वुमेन इंपावरमेंट पे मामला ले जा सकते हैं। आप अपने आंसर्स दे के, है ना, कि आप मान लो पूछा आपके डिस्ट्रिक्ट में पांच प्रॉब्लम बताओ, अब मुझसे पूछेगा तो मैंने पांच प्रॉब्लम बताई, सर गोरखपुर तराई रीजन में है तो डेंगू बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, बाढ़ की समस्या है, अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है, ये मैंने बताई। आप वुमेन कैंडिडेट हो, आपने बताया सर महिलाओं की बहुत बड़ी समस्या है सर, घरेलू हिंसा बहुत ज्यादा होती है, दहेज जम के चलता है। आपने एक वुमेन सेंसिटाइजेशन का मुद्दा भी दिमाग में रखा, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। तो मैं यही कह रहा हूं, हम लोग क्या हेल्प करेंगे, इसी बात पर हेल्प करेंगे, उत्तर देने के तरीके पर। गेंद अपने पाले में कैसे लानी है, आंसर में कौन से कीवर्ड छोड़ के जाने हैं जो जो सामने बैठे हैं वो आपसे उससे क्वेश्चंस बनाएं, वो कीवर्ड्स पे फोकस हम लोग करवाएंगे कि यार ये कीवर्ड्स आपके आंसर में दिखे, तो वो एग्जामिनर जो सामने वाला वो आपसे उसी से अगल बगल का क्वेश्चन पूछेगा। कॉन्फिडेंस बूस्ट नो डाउट बहुत होगा। जनरल कंटेंट भी देंगे, ग्रुप में जुड़ जाइए, इंटरव्यू प्रिपरेशन ग्रुप में, आप चाहे UPSC के हो चाहे यूपीपीसीएस के हो, कंटेंट तो सेम ही पढ़ना है, तो आप जुड़ सकते हैं। और फिर जनरल कंटेंट जो होगा वो, जैसे कुछ क्वेश्चंस जो तैयार होने चाहिए वो क्वेश्चंस भी वहां पे देंगे कि यार अपने बारे में बताओ, अपने पर्सनैलिटी के स्ट्रांग पॉइंट बताओ। जैसे कई बार ऐसे पूछ सकता है, यूपीपीसीएस ने मेरे से पूछा कि आप अपने अंदर कौन से गुण, बहुत महत्वपूर्ण कौन से गुण मानते हो, तो मैंने कहा सर धैर्य, तो मुझे बताओ धैर्य की परिभाषा बताओ, एग्जाम्पल दो जीवन से। तो पर्सनैलिटी में कौन से स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट मानते हो, ये UPSC में भी पूछा, जब मनोज सैनी सर का बोर्ड था, मनोज सोनी सर का, उन्होंने पूछा, उन्होंने पूछा यार ऐसा कुछ बताओ जो डैफ में ना दिया, अपने बारे में कुछ ऐसा बताओ जो डैफ में ना दिया। अब डैफ में क्या नहीं दिया होगा आपके बारे में, तो वही चीज नहीं दिया होगा जो आपकी पर्सनैलिटी है। आपने डैफ में अपनी पर्सनैलिटी नहीं बताई है कि मैं हार्ड वर्किंग हूं, या मैं वर्कोहलिक हूं, या मैं भुक्खड़ हूं एक नंबर का। ये पर्सनैलिटी डैफ में नहीं दी होती है, लेकिन यह आपको पता होता है। तो ऐसे प्रश्न प्रॉपर आप तैयार करते हो हर चीज के लिए। हिंदी लिटरेचर अगर आपका ऑप्शनल है या हिंदी मीडियम से हो तो थ्री लैंग्वेज फार्मूला क्या होता है, हिंदी का पापा किसको कहा जाता है, ये सब कुछ क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे लिखे हैं, मैं आपको ऑब्वियस बात है शेयर कर दूंगा, है ना। यूपी से रिलेटेड Current अफेयर्स, है ना, क्या क्या होता है आपके जिले में, कौन सा फेस्टिवल्स होते हैं, कौन से गीत होते हैं आपके जिले में, उन गीतों के बारे में एक दो जानकारी, ये सब जानकारी आप डैफ बेसिस पे तैयार करते हो, UPSC बेसिस पे तैयार करते हो और यूपीपीसीएस में जाके बोलाते हो। तो फोकस करिए डैफ बनाने की, डैफ में उन पॉइंट्स को नोट करिए, ये क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस तैयार कीजिए, इनके आंसर बोल के प्रैक्टिस कीजिए और मॉक इंटरव्यू में UPSC हिंदी के साथ जुड़िए। मॉक इंटरव्यू में जुड़ने के लिए आप double eight.
four zero seven five one nine one two, इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए, ठीक है, व्हाट्सएप कर दीजिए, आपसे डिटेल्स ले ली जाएगी। ध्यान रखिए सीटें लिमिटेड हैं मॉक इंटरव्यू, क्योंकि हमारे पास बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि हम लोग 200 फैकल्टी हायर कर सकते हैं। मॉक इंटरव्यू की सीटें बहुत लिमिटेड है, हम लोग एक दिन में 2 से 3 ही मॉक करा सकते हैं, और वही जब तक इंटरव्यू चलेंगे तब तक 2 से 3 कराते रहेंगे, कोई बात नहीं है। लेकिन जिसके इंटरव्यूज पहले हैं तो उनको फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखा जाएगा। इस नंबर पे व्हाट्सएप करके अपनी डेट्स बता दीजिए कि सर इस दिन मेरा इंटरव्यू है, ठीक है। आंसर कैसे देना है क्वेश्चंस का, तो मैं कोशिश करूंगा शॉर्ट शॉर्ट वीडियो इस बात पे बनाना। इस क्वेश्चन का आंसर मेरे अनुसार ही होगा, मैं फिर कह रहा हूं, कोई आंसर जनरल नहीं होता है, कोई आंसर कॉमन नहीं होता है, कोई आंसर बढ़िया नहीं होता है, कोई आंसर बेस्ट नहीं होता है। सबके अपने अपने गुण अपने अपने दोष होते हैं। इंटरव्यू इज वेरी सब्जेक्टिव, ये आपके पर्सनैलिटी का टेस्ट है, आपकी नॉलेज का टेस्ट नहीं है। इस बात पे फोकस होकर प्रिपरेशन कीजिएगा, बजाय कि फैक्ट याद कर रहे हैं, मर रहे हैं एकदम टेंशन में, बीपी हाई हो रहा है कि यार ये क्वेश्चन नहीं बता पाए, अब क्या होगा। इन सब का लोड आपको नहीं लेना है। Interview is more than that. Cool रहिए, शांत चित्त बने रहिए, प्रेशर मत आने दीजिए, इंटरव्यू फोड़ के आएंगे, ठीक है। तो फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।